लड़ो प्रेंज वेल्कम माई यूट्यूब चैनल आज मैं आपको फिर से नएड़ जानके लड़ो पॉपल के सूज बनाने बताऊंगे जिसे बनाने के लिए फ्रेंड हमने दो कलर की बूल लिया है एक हमने इसमें ला राइड ग्रीन कलर लिया है और इसमें मैंने वाइड कलर लिया है आप इसमें कोई भी कलर ले सब्के हों जो आपको परशसंद हो और नौ नम dominant की मैंने फ्रेंड से लाइन हैं तो देखो फ्रेंड मैंने इस तरह का सूज बना रख्खा है यह देखो यह देखो बड़ा ही आसान और इजी तरीके से मैंने यह बनाया है आप इसे इजी ली बनाब सकते हूं यह देखो तो मैंने यह 3 से 4 नबर लट्डू को परल के लिए बनाना बता है कि इस तरह का तो मैं इस तरह का आपको सूच बनाना बताती हूं यह दिखो तो इसी बनाने के लिए फ्रेंड हमने इसमें तो दस फंदे डालेंगे तीन से चादमबल लडूगोपाल के लिए पहले हम इस तरह से फंदा लगाएंगे देखो फ्रेंड मैंने इसमें दस फंदे डालेंगे और सिंपल फंदे डालेंगे तो चलो हम बनाना इस्टार्ट करते हैं यह देखो थोड़े फंदे यहां से लूजी रखने हैं इसे विवनेश भी बना सकते हैं ऑफ्रेंड इस बहुत आसान और इजी तरीके से में बनाना बता रही हैं एक सलाई बना लिए अब हम इधर से भी सीधी साइड से इसको उल्टा ही बनाएंगे यह बहुत जल्दी बनके तयार हो जाएंगे यह देखो अब हम उल्टी साइड से अपना यह ग्रीन कलर लगाएंगे जिस तर ऐसे मैंने इसमें लगाया है आप इसे सिंगल बूल से भी बना सकते हो सिंगल कलर से मैंने इसमें डवल कलर लिया है यह देखो इस उल्ट को आगे की साइड दबाते हुए आप इससे बड़े बनाने चाहते हो तो यहीं से पंदे जादा डाले मैं तीन से चान नमर बता रही हूँ आप पांच यह छे से बनाएं तो यहीं से पंदे जादा डाले बनाने का सीम रहेगा मैं इससे सिंपल बता रही हूँ अगर जाली वाला बनाना चाहते है तो मेरे चैनल पर मैंने वीडियो पहले से अपलोड कर रखी है आप उसमें जाकर देख सकते हो मेरी चैनल पर और बहुत कमेंट आये थे कि मैं आप एक सिंपल वाला सोक्स बताएं तो मैं इसमें सिंपल वाला बता रही हूँ आप जाली वाला बनाएं तो मेरे चैनल पर जाएं उस पर देखें यह देखो इस तरह से अब हमने एक सलाई गना लिए ग्रीन से अब हम एक सलाई वाइट से इस तरह से हम इसमें डिजाइन डालेंगे यह देखो यह देखो अब हम ग्रीन से बनाएंगे तो देखो फ्रेंड एक सलाई हम गरीन की और एक सलाई हमारी वाइट से ज़िए अब हम इसमें खाली छे सलाई बनाऊंगी, यह देखो, छे सलाई से बहुत जल्दी बनके तयार होगा, बड़ा बनाना चाहते हैं, तो फंदे जादा डालके सलाई जादा बना ले, यह देखो, यह देखो, तो देखो, फ्रेंड, यह हमारी एक, एक तो हमारी फंदे वाली होगई, एक, दो, तीन, चार, पात, छे, छे सलाई हमारी सलाई के उपर है, तो एक, तो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आर्थ, नो, तास, इसी तरह हम सीधी साइट से बनाएं, दस फंदों को बना लाती हैं, देखो, बना लिए, दोनु साइट से, अब हम अपने यहां से, आदे आदे पंदे करेंगे, तो देखो, एक, दो, तीन, चार, पाच, पाच फंदे हम नेए इस सलाई पे रखने हैं और पाच फंदे इस सलाई पे रखे, तो दोनों को इस तरह ऐसे कर लेन जो, यह देखो, पांच फंदे इधर साइट और पांस विंदे हमारे फफन अवमने तीजरी स्लाई लेनी है تीजरी स्लाई से एक फंदा और फंद ओका इस तरह रहें हमें gagn 2 फंदे बट्य इस तरह हम फंदंद से इन merit लाई समेर हम करें ओस्तों ga somewhat यह फिर से के बनाएं है एक पीछे वाले फंदे के उपपर गिरा लेंगे ये देखो पीछे वाले फंदे के उपपर ये देखो इस तरह से गिरा लेंगे फिर हम इसी तरह एक फंदा आगे का पीछे का और एक फंदा आगे से लेके दौनों को एक साथ बनाएंगे और ये पीछे वाला फंदा आगे वाले फंदे के उपर इस तरह से गिराले में गिरा लिया अब एक फंदा पीछे का एक फंदा आगे का ये देखो बनाया पीछे वाला फंदा आगे वाले फंदे के उपर हमें इस तरह से लेंगे और गिरा लेंगे अब फिर से रिफिट करे में एक फंदा पीछे का एक फंदा आगे का अब दोनों को साथ पनाएंगे अब ऑने ये पिछे वाला फंदा आगे वाले फंदे के ऊपर इस से गिरा लिए फंदे हमारे बंद हो चुके हैं इस तरह से बंद कर दीओ आप इसे सुई से भी सिलाई कर सकते हो अब हमने इसी वूल को इस तरह एश्टरा रखना है और यहीं से कट लगा के इसमें हमने अपने नेडिल को डालना तो देखो फ्रेंड हमने इसी वूल में एश इस ते पकड़ते हुए एक एक चैन में डालते हुए इसकी सिलाई कर लेंगे यही देखो यही पर हम नॉट्स लगा देगे अब यहां से कट कर लेंगे अब हम इसको सीधा करेंगे तो देखो फ्रेंड यह हमने सीधा कर दिया है सूज बनके तयार हो गया है यह देखो बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान तरीक से मैंने बनाना बता है आप इससे इजिली बना सकते हो यह देखो बनने के बाद बहुत सुंदर लग रहा है और बहुत जल्दी बनके तयार हो जाते है यह देखो तो फ्रेंड आपको यह लड़ो को पल के सूज कैसे लगे कमंट करके जरूर बताए और मेरे चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ यह देखो तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई